दर्शकों, मनीष sisodia के लिए बेल मांगते मांगते अरविंद Kejriwal के लिए जेल के रास्ते खुल चुके हैं। जिस कंधे पर बंदूक रख के अरविंद Kejriwal और उनकी साथी गणों ने आरोपों के मुताबिक इस शराब घोटाले को अंजाम दिया, वही कंधा अब अरविंद Kejriwal से बगावत कर बैठा है। वो कंधा ये बगावत कर बैठा है कि वही सजा अकेले क्यों भुगते। असली दोषी तो वो है जिसने बंदूक चलाई, तो बंदूकधारी बंदूक चलाने वाले को सजा मिलनी चाहिए, जिसके लिए अब अरविंद Kejriwal की पूरी तरह से ये तैयारी हो चुकी है जिसमें अरविंद Kejriwal को जेल हो सकती है, जिसके लिए हमें समझनी पड़ेगी वो कार्यवाही कोर्ट में, Supreme Court में हुई वो कार्यवाही, क्योंकि उसी कार्यवाही में इन सारे सवालों के जवाब छुपे हुए हैं। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। दरअसल दोस्तों, हमें पता है कि लगातार जिस तरह के आरोपों में अरविंद Kejriwal और आम आदमी पार्टी घिर रही है, वो वाकई अरविंद Kejriwal पर पहाड़ों की तरह टूट पड़ रहे हैं। दरअसल अब दोस्तों जानते हैं कि Supreme Court में ऐसा क्या हुआ। दरअसल Supreme Court में मनीष sisodia की बेल को लेकर लगातार यहां पर कार्यवाही चल रही है, हमने देखा है, जिसके बाद कार्यवाही के दौरान ईडी की तरफ से अपनी दलीलें रखी गई। इसके अलावा मनीष sisodia के जो वकील हैं अभिषेक मनु सिंघवी, उनकी तरफ से अलग दलीलें रखी गई। तो यहाँ पर ईडी की तरफ से जो वकील हैं, जो सॉलिसिटर जनरल हैं, उनकी तरफ से कहा गया कि यहाँ पर जो पैसा है वो बरामद नहीं हुआ है। दरअसल पैसे जो है आम आदमी पार्टी के चुनावों में खर्च किए जा चुके हैं, जो भी रिश्वत के तौर पर लिए गए थे, जो भी करप्शन के पैसे थे, वो सारे ही गोवा चुनाव हो या फिर गुजरात चुनाव हो, पंजाब चुनाव हो, इन सभी चुनावों में खर्च किए जा चुके हैं। जिसके बाद जो जज हैं, यानी कि Supreme Court द्वारा कहा गया कि अगर आम आदमी पार्टी पैसा आया, आम आदमी पार्टी के चुनाव में खर्च हुआ और आम आदमी पार्टी जो है एक आ, खुद में ही कॉर्पोरेट है, आम आदमी पार्टी कॉर्पोरेट है, लीगल पर्सनैलिटी है, तो इसके लिए आम आदमी पार्टी को पार्टी क्यों नहीं बनाया गया। जिसके बाद कई अन्य सवाल जवाब हुए, जिसमें एक और बात निकल कर आई। दरअसल अभिषेक मनु सिंघवी जो कि मनीष sisodia की तरफ से वकील हैं, उन्होंने एक बात कही। उन्होंने कहा कि अगर ये जो फैसला था, ये जो आ, जो नई नीति आई, इसका फैसला था, ये कैबिनेट का फैसला था, ना कि अकेले मनीष sisodia का फैसला था, तो इसमें आरोपी अकेले मनीष sisodia कैसे हो सकते हैं। जिसके बाद यहां पर अरविंद Kejriwal के लिए जेल के रास्ते खुल जाते हैं। दोस्तों, अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि वो कैसे, वो भी बता देती हूँ। दरअसल एक सवाल था कि आम आदमी पार्टी को पार्टी क्यों नहीं बनाया गया और आम आदमी पार्टी के संयोजक कौन है, वो है अरविंद Kejriwal. और ईडी ने ये घोषणा कर दी है, ईडी ने बोल दिया है कि वो अब आम आदमी पार्टी को पार्टी बनाएंगे, उसके लिए अलग से एफआईआर दर्ज करेंगे।
वहीं दूसरी तरफ अभिषेक मनु सिंघवी द्वारा किया हुआ सवाल कि अकेले मनीष sisodia आरोपी कैसे हो सकते हैं, ये तो कैबिनेट का फैसला था। अब कैबिनेट का फैसला था तो उसमें मुखिया कौन होता है? दरअसल कैबिनेट पूरे मंत्रियों की कैबिनेट थी, लेकिन उसमें मुखिया कौन था? वो था सीएम, और दिल्ली के सीएम हैं अरविंद Kejriwal. तो यहाँ पर सीधे सीधे तौर पर कंधे ने, जिस मनीष sisodia के कंधे पर बंदूक रख के अरविंद Kejriwal ने आरोपों के मुताबिक इस घोटाले को अंजाम दिया, तो उस कंधे ने ही अब बगावत कर दी है और अरविंद Kejriwal की तरफ ये इशारा हो चुका है कि अकेले मनीष sisodia तो दोषी नहीं है, यहाँ पर जो मुख्य दोषी है, जो मुख्य दोषी है, जो मुख्य आरोपी होना चाहिए वो है अरविंद Kejriwal. और यही चीज अरविंद Kejriwal ने सत्येंद्र जैन के साथ भी की। शीश महल जिसके घोटाले के आरोप अरविंद Kejriwal पर लगे हैं, उस, उस समय पर जो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर हुआ करते थे वो थे सत्येंद्र जैन। सत्येंद्र जैन बड़े राजदार थे अरविंद Kejriwal के, लेकिन उनके जेल जाने के बाद मने जो यहाँ पर अरविंद Kejriwal हैं उन्होंने कोई खास प्रयास नहीं किया कि सत्येंद्र जैन को जेल से बाहर छुड़ाया जा सके। जिसके बाद हमने देखा कि जो राजदार थे, यहाँ पर जो आरोप लग रहे हैं, जो लगातार लोग कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि अगर किसी news चैनल के पास इतनी इतनी लिस्ट है कि कहाँ से ये जो सारे फर्नीचर खरीदा गया, कहाँ से पर्दे खरीदे गए, ये पूरी लिस्ट किसी राजदार जो बिल्कुल करीबी व्यक्ति हो उसी को पता चल सकता है, वही जान सकता है। तो यहाँ पर सवाल ये आते हैं कि news चैनल के पास इस पूरी, पूरे घोटाले के जिस तरह के आरोप लग रहे हैं उसके दस्तावेज कहाँ से आए? तो जाहिर सी बात है कि किसी करीबी ने ही यहाँ पर ये दस्तावेज news चैनल तक पहुंचाए, जिसमें लोग लगातार यही आरोप लगा रहे हैं कि ये पूरा किया कराया सत्येंद्र जैन का है, क्योंकि अरविंद Kejriwal ने सत्येंद्र जैन को भी जेल से छुड़ाने के लिए कोई खास प्रयास नहीं किए और उसके अलावा मनीष sisodia के लिए भी कुछ ऐसा प्रयास नहीं किया जिससे मनीष sisodia खुश हो सके। लगातार दोस्तों यहाँ पर जिस तरह की अरविंद Kejriwal बातें करते हैं उनसे तो यही पता चलता है कि अरविंद Kejriwal इन दोनों को, यानी कि जो भी उनके करीबी हैं, अब Sanjay Singh भी इस लिस्ट में शामिल हो चुके हैं, इन सभी को इस्तेमाल कर रहे थे। दरअसल एक कूड़े के ढेर को देखने के लिए, फॉर एग्जांपल बता रही हूं दोस्तों, एक कूड़े के ढेर को देखने के लिए अरविंद Kejriwal गए, वहां पर किसी मीडिया कर्मी ने पूछ दिया कि मनीष sisodia के बारे में सर आप क्या कहना चाहेंगे, तो उसके बाद अरविंद Kejriwal का जो जवाब था वाकई चौंकाने वाला था। अरविंद Kejriwal ने कहा कि अरे भाई यहाँ तो राजनीति मत करो, यानी कि मनीष sisodia को वो राजनीति करने का सौदा मानते हैं, राजनीति, राजनीति करने की एक स्ट्रेटेजी मानते हैं। और यही चीज अब इन दोनों के साथ ही हुई। तो यहाँ पर अब कहा यही जा रहा है कि अरविंद Kejriwal को जो जेल का रास्ता तय कराना है वो मनीष sisodia और इसके अलावा सत्येंद्र जैन ही कराएंगे। और इसके अलावा लगातार आम आदमी पार्टी को जब पार्टी बनाया जाएगा, पार्टी बनने वाली है तो इसके बाद आरोपों की लड़ी लग जाएगी और राज पर राज खुलते चले जाएंगे। जिस तरह की फंडिंग की भी बातें सामने आ रही हैं, जो कनाडा में बैठा हुआ आतंकी है पन्नू, वो भी कह चुका है कि उसने आम आदमी पार्टी को चुनाव जितवाया है, आम आदमी पार्टी को चुनाव लड़वाया है, यानी कि सीधे तौर पर फंडिंग की बात कर रहा है। दुबई, दुबई से भी फंडिंग की बात सामने आई है कि आम आदमी पार्टी को फंडिंग हुई है। अब लगातार ये परतें खुलती चली जाएंगी और अरविंद Kejriwal के चाहे शीश महल का घोटाला हो चाहे अन्य घोटाले हो, जिस तरह के आरोप लग रहे हैं उनकी परतें खुलती चली जाएंगी और अरविंद Kejriwal के गले की फांस बन जाएंगी। और या फिर यूं कहें कि अरविंद Kejriwal के जेल का रास्ता पूरी तरह से खोल देंगी। अरविंद Kejriwal जिन जिन लोगों को, जिन जिन की वजह से अरविंद Kejriwal की आम आदमी पार्टी अस्तित्व में आई, राजनीतिक करियर ऊंचाई पर जाने लगा, जितने भी लोग शुरुआत में अरविंद Kejriwal के साथ थे वो सारे ही अरविंद Kejriwal को छोड़कर चले गए। बचे थे Sanjay Singh, मनीष sisodia और सत्येंद्र जैन। इन तीनों को ही अरविंद Kejriwal ने अपनी चालाकी से रास्ते से हटा दिया, जिसके बाद अब अरविंद Kejriwal ये सोच रहे हैं कि उन पर कोई भी आंच नहीं आएगी। लेकिन अब ये जो नया मुद्दा उठा है कि आम आदमी पार्टी को पार्टी बनाया जाएगा और ये जो फैसला है ये कैबिनेट का फैसला है, ये सारी ही चीजें इसमें ज-, जब जांच होगी तो उसके बाद परतें, राज की जो परतें हैं वो खुलती चली जाएंगी और अरविंद Kejriwal इसके लपेटे में आ जाएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए think tank.